हाय फ्रेंड्स, मैं नवनीता। आज मैं एक Craft Work करने जा रही हूँ जो Coloured Sand से बनेगा। ये मेरे पास एक वेस्ट बोर्ड था, मैं जिसके ऊपर बना रही हूँ। आप इसको कोई भी बोर्ड पे बना सकते हैं। वाइट मैं प्रेफर करूँगी कि इसका बेस वाइट ही रहे, तो फिर Coloured Sand बहुत उभर के आते हैं, उसके रंग बहुत उभर के आते हैं, निखर के आते हैं। तो आप बोर्ड लेने के बाद इसके ऊपर कुछ भी ड्राइंग पर कर लीजिए। आप फ्लावर्स कर सकते हैं, आप सीनरी कर सकते हैं, आपका डिज़ायर कुछ भी डिज़ाइन आप कर सकते हैं। मैं एक सीनरी ड्रॉ कर रही हूँ और ये रहा Coloured Sand. इससे आप कुछ भी बनाइए, बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत कलरफुल होते हैं। और भी बहुत तरह के कलर सैंड मिलते हैं। मैं, मुझे इतना ही मिला तो मैं इसी से करूँगी, इसीलिए मैंने सीनरी बनाया क्योंकि मेरे पास सारे कलर्स नहीं थे। अब आप इसमें ग्लू लगाइए और ग्लू के ऊपर ये स्प्रेड करते रहिए और इससे आप जो भी बनाइए इतना अच्छा लगता है देखने में, क्योंकि ये थ्री डी लुक आता है। थ्री डी इफेक्ट के चलते ये देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। आप इसको नॉर्मल सैंड से भी कर सकते हैं जो कलर नहीं होते हैं। मैं पहले बिना कलर, कलर किया हुआ सैंड से ही बनाती थी, लेकिन अब मेरे पास है तो मैं इससे बना रही हूँ। लेकिन आप बिना कलर किया सैंड, सैंड से भी बनाइए, उससे पूरा आपका जो भी डिज़ाइन है, सीनरी है, जो भी है, आप उसको फुल फिलअप कर लीजिए सैंड से। उसके बाद आप कोई भी एक्रेलिक कलर से उसको पेंट कर दीजिए। सेम लुक आता है, सेम थ्री डी लुक आता है, दोनों ही देखने में बहुत अच्छे होते हैं। इसके बाद आप इसको देखिए, मैं जिस तरह झाड़ रही हूँ झाड़ दीजिएगा। देखिए कितना सुंदर लुक आया है। अब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो फिर ये और भी अच्छा लगेगा। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, तो फिर मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा कि आपको मेरे काम अच्छे लग रहे हैं। मैं एक्चुअली यहाँ पे मिक्स एंड मिक्स करके कलर्स कर रही हूँ, तो इसीलिए मैं धीरे-धीरे थोड़ा-थोड़ा कलर भर रही हूँ। जो मुझे जहाँ पे चाहिए मैं उस हिसाब से उसको स्प्रेड कर रही हूँ। थोड़ा देखिए, मैं यहाँ पे डार्क वायलेट दे रही हूँ, फिर इसके बाद मैं लाइट वायलेट का यूज़ करूँगी। इसीलिए मैं पहले पूरा ही ग्लू लगा चुकी हूँ और उसके बाद मैं अपना मन, मनपसंद कलर उसको डालते जाऊँ। आपको इसी तरह से थोड़ा-थोड़ा करके इसको फिलअप करना है। थोड़ा-थोड़ा ग्लू लगा के फिर थोड़ा-थोड़ा करके आपको इस तरह से फिलअप करते हुए पूरा कंप्लीट करना है इस पेंटिंग को। आई होप आप लोगों को अच्छे लग रहे हैं और ये सच में बहुत अच्छा लगता है। आप लोग भी ट्राई करिए और प्लीज़ मुझे भी कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप लोग, आप लोग करने के बाद आप लोग को कैसा लगा। आप लोग के पास अगर कलर सैंड नहीं है तो आप लोग जो घर बनाने के टाइम में कहीं से भी सैंड जो मिलते हैं वो थोड़ा सा अरेंज करिए। उसके बाद उसको किसी भी बोर्ड पे ग्लू के सहारे आप उसको फिक्स करिए और फिर आप उसमें कलर कर दीजिए।
एक्चुअली मैं जब पहले की थी तो मैं इसको वाइट बोर्ड के ऊपर की थी, वाइट माउंट बोर्ड के ऊपर, वो मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो आज मेरे पास था नहीं तो मैं इसी से कर दी। लेकिन मुझे लगता है कि आप लोग इसको वाइट माउंट बोर्ड में करिएगा, तब फिर स्काई फिर थोड़ा सा अच्छा लगेगा देखने में। तो यहाँ पे ब्लैकिश स्काई लग रहा है, तो मुझे लगता है कि आप लोग वाइट माउंट बोर्ड में करिए तो फिर ज़्यादा अच्छा लगेगा। स्काई को पूरा भरने से ही मुझे लगता है ठीक रहता, लेकिन मैंने यहाँ पे सिर्फ क्लाउड के जैसा भरा था, लेकिन मुझे लगता है कि ये पूरा फिलअप करना चाहिए था। आप लोग पूरा ही फिलअप करिएगा अगर आपका ब्लैक माउंट बोर्ड है तो। और देखिए ये कंप्लीट होने के बाद कितना सुंदर लग रहा है। और हाँ friends, please do like, share and comment and subscribe my channel and support me. Bye bye.